Hello friends, welcome to study by tech channel. आज मैं लेकर आया हूं आपके लिए अमिताव घोष को 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार से सम्मानित किया जाएगा। तो चलिए इनके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं या आपको थोड़ा बता देता हूं आज आपको। ये इनकी पिक्चर्स है, ये इनकी पिक्चर है, ये हैं अमिताव घोष। ये अंग्रेजी के साहित्यकार हैं। इनको मिलेगा 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार। तो चलिए आपको बताते तो इनके बारे में। ये अपना लेखन अंग्रेजी भाषा में करते हैं। इनको आगे जाकर 11 लाख रुपए दिया जाएगा पुरस्कार के तौर पे, और एक वाक देवी की पिक्चर, वाक देवी की मूर्ति जी दी जाएगी, वाक देवी की मूर्ति दी जाएगी और एक प्रशस्ति पत्र भी दिया जाएगा। असल में साहित्य को अंग्रेजी भाषा, जो अंग्रेजी भाषा है उसे साहित्य में तीन साल पहले ही स्थान दिया गया है। ज्ञानपीठ के अनुसार इनको 2018 का पुरस्कार दिया जाएगा लिटरेचर में, साहित्य में। इनका जन्म 1956 में हुआ था। ये इतिहास के पॉइंट्स को आज की दुनिया से जोड़ते हैं अपने लेखन में। इनका लेखन उत्कृष्ट यानी कि सबसे बेस्ट है। ये पहला पुरस्कार है, यानी ये पहले व्यक्ति हैं जिन्होंने अंग्रेजी में लेखन के जरिए ज्ञानपीठ पुरस्कार हासिल करने वाले हैं। ये पिछली बार ज्ञानपीठ पुरस्कार 2017 दिया गया था कृष्णा सोबती जी को, और इस साल 2018 का ज्ञानपीठ पुरस्कार दिया जा रहा है इन्हें, यानी अमिताव घोष जी को। चलिए इनकी कृतियां पढ़ते हैं। इनकी कृतियां हैं, रच-, रचनाएं हैं the circle of reason, the shadow line, the Calcutta cross, chromosome, chromosome, the glass palace, the hungry tide, river of smoke, river, river, river of smoke और फ्लड ऑफ फायर प्रमुख इनकी कृतियां हैं। पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार 1965 में मलयालम लेखक जी शंकर कुरुप को प्रदान किया गया था। तो ये इनकी रचना याद कर लीजिए, आपके एग्जाम में इंपॉर्टेंट हो सकती है। और ये अंग्रेजी में दिया गया पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार है। अंग्रेजी भाषा में लेखन के लिए दिया गया पहला ज्ञानपीठ पुरस्कार है।
Thanks thanks for watching और मेरा चैनल लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको नए नए वीडियोस मिलते रहें। Thanks.